Hello everyone, welcome back to another video. HP NON MEDICAL TET और LT TET 24 नवंबर 2024 को कंडक्ट करवाया जाएगा। सो, इस वीडियो में हम इन टेट के एग्जामिनेशन में प्रीवियस ईयर में पूछे गए जीके सेक्शन के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को हम डिटेल में डिस्कस करेंगे, क्विकली रिवाइज करेंगे। ये आपके एग्जामिनेशन में यहाँ से क्वेश्चन बन सकते हैं, क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेंगे। प्रीवियस वीडियोस में जो हमने क्वेश्चन डिस्कस किए थे वो आपको जेबीटी टेट और tgt ARTS और शास्त्री टेट में काफ़ी क्वेश्चंस देखने को मिले। तो स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से, क्वेश्चन नंबर 133। वर्तमान में भारतीय संविधान में कुल कितने भाग हैं? Currently how many parts are there in Indian constitution. भारतीय संविधान में करंटली एट प्रेजेंट कितने पार्ट हैं? एट प्रेजेंट इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में 25 पार्ट हैं, ऑप्शन बी करेक्ट होगा 25। जब संविधान बना था उस समय संविधान में टोटल 22 पार्ट थे, अब 25 पार्ट हो चुके हैं। ओके, जब संविधान बना था उस समय केवल 22 पार्ट्स थे, 395 आर्टिकल्स थे और 8 शेड्यूल थे। ओके, 8 शेड्यूल्स। एट प्रेजेंट 12 शेड्यूल हैं, 12 अनुसूचियां हैं। जब संविधान बना था तब 8 अनुसूचियां हुआ करती थी। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय राष्ट्रपति राज्यसभा में कितने सदस्यों को मनोनीत करता है? How many members are nominated by the president to Rajya Sabha. राष्ट्रपति के द्वारा राज्यसभा में टोटल 12 सदस्य नॉमिनेट किए जाते हैं, मनोनीत किए जाते हैं। ऑप्शन ए करेक्ट होगा, 12 सदस्य। एंड राज्यसभा का सभापति कौन होता है? राज्यसभा का चेयरमैन होता है वाइस प्रेसिडेंट, उपराष्ट्रपति। और राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल होता है 6 वर्षों का, 6 वर्षों का कार्यकाल होता है राज्यसभा का। और राज्यसभा कभी विघटित नहीं होती है, राज्यसभा विघटित नहीं होती है, ये निरंतर चलने वाली संसद है। ओके, क्वेश्चन नंबर 35, भाषा के आधार पर गठित पहला भारत का पहला राज्य था है। भाषा के आधार पर the first state of India formed on the basis of language is Andhra Pradesh. देखिए ये क्वेश्चन अभी जो 17 तारीख को टेट का एग्जामिनेशन हुआ उसमें ये क्वेश्चन पूछा गया था, लेकिन वहां पे पूछा था कि आंध्र प्रदेश भाषा के आधार पर राज्य कब चुना गया, तो 1953 में ये राज्य बना था, भाषा के आधार पर पहला राज्य आंध्र प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who is at present the chief election commissioner of India. वर्तमान में भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है? Who is at present the chief election commissioner of India? तो यह राजकुमार, सॉरी राजवीर, Rajiv Kumar chief election commissioner हैं भारत के। ऑप्शन बी करेक्ट हुआ है एट प्रेजेंट। ये 25वें चीफ इलेक्शन कमिश्नर हैं भारत के। ओके, ट्वेंटी फिफ्थ। अगला क्वेश्चन है, प्रसिद्ध पशुपति की मुहर कहाँ से मिली? Where is the famous seal of Pashupati found? Pashupati की मुहर कहाँ से मिली है? ये मिली है मोहनजोदड़ो से। हड़प्पन साइट जो है मोहनजोदड़ो, यहाँ से मिली है पशुपति की मोहर। ऑप्शन सी करेक्ट होगा। मोहनजोदड़ो, मोहनजोदड़ो आधुनिक पाकिस्तान में है, ये हिस्सा पाकिस्तान में चला गया है। इसकी मोहनजोदड़ो जो साइट है हिंदू सिंधु घाटी सभ्यता की, इंडस वैली सिविलाइजेशन की मोहनजोदड़ो साइट की खोज हुई थी 1922 में। 1922 में मोहनजोदड़ो की खोज हुई थी, रखालदास बनर्जी ने इसकी खोज की थी, रखालदास बनर्जी।
हड़प्पन जो साइट है ये भी पाकिस्तान में है अब, इसकी खोज हुई थी 1921 में, दयाराम साहनी ने इसकी खोज की थी, दयाराम साहनी। लोथल भारत के अहमदाबाद में है, गुजरात में, ओके, अहमदाबाद में। इसकी खोज हुई थी उन्नीस सौ चौवन में। रंगपुर भी गुजरात में ही है, इसकी खोज उन्नीस सौ तिरपन, उन्नीस सौ इकतीस एन सी मजुमदार ने की थी, सॉरी एस आर राव ने इसकी खोज की थी, ओके, एस आर राव। चलिए अगला क्वेश्चन है, भारत पर मोहम्मद बिन कासिम का आक्रमण कब हुआ? मोहम्मद बिन कासिम ने आक्रमण कब किया था भारत पे? 1711, 1712, 1715 या सत्रह सौ, सात सौ दस कब किया था? तो मोहम्मद बिन कासिम ने आक्रमण किया था 1712 ईस्वी में भारत पर। ऑप्शन सी करेक्ट होगा। मोहम्मद बिन कासिम, यहाँ से भी क्वेश्चन tgt arts TET में 17 तारीख को पूछा गया था। मोहम्मद बिन कासिम ने इस्लाम धर्म को भारत में इंट्रोड्यूस किया था, इस प्रकार से ये क्वेश्चन पूछा गया था वहाँ पे। ओके, ऑप्शन सी करेक्ट होगा इसमें। क्वेश्चन नंबर 123, अंतर्राष्ट्रीय मातृ दिवस 2023 कब मनाया गया? When was international mother's day 2023 observe? 14 मई 2023 को मनाया गया अंतर्राष्ट्रीय मातृ दिवस, इंटरनेशनल मदर्स डे। भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? Who was the first governor general of India? Lord William Bentinck Bharat का पहला गवर्नर जनरल था। Okay, Lord William Bentinck. Lord William Bentinck ये वही लॉर्ड विलियम बेंटिक है जिनके कार्यकाल में सती प्रथा की समाप्ति की गई थी। सती प्रथा की समाप्ति की गई थी राजा राम मोहन रॉय द्वारा, राजा राम मोहन रॉय के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, वर्तमान में केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री और परिवार कल्याण मंत्री कौन है? केंद्रीय, who is currently the central minister of health and family welfare? So Mansukh Mandaviya central minister of health and family welfare हैं। ऑप्शन सी करेक्ट होगा, स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्री। लास्ट ईयर जब क्वेश्चन पूछा गया था तो उस समय मनसुख मंडाविया थे, अब श्री जगत प्रकाश नड्डा है। ओके, श्री जगत प्रकाश नड्डा, जगत प्रकाश नड्डा हिमाचल से, ये सेंटर में health and family welfare minister है। इस बात का ध्यान रखें, जगत प्रकाश नड्डा है। धर्मेंद्र प्रधान एजुकेशन मिनिस्टर हैं, education minister. Okay, next question है, निम्न में से सोने का रेशा किसे कहा जाता है? Which among the following is called gold thread? सोने का रेशा कहा जाता है रेशम को, ऑप्शन डी करेक्ट होगा। पीतल, जूट या कपास? तो जूट को कहा जाता है, जूट को कहा जाता है gold thread, option B correct होगा, सोने का रेशा जूट। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 127, निम्न में से कौन सी नदी डेल्टा नहीं बनाती है? Which of the following river does not form a delta? Narmada नदी डेल्टा नहीं बनाती है, ऑप्शन बी करेक्ट होगा नर्मदा।
क्वेश्चन नंबर 28, भारत में सूती वस्त्रों की राजधानी कहा जाता है। Which city is called the capital of cotton textile? सूती वस्त्रों की राजधानी मुंबई को कहा जाता है। ओके, ऑप्शन बी करेक्ट होगा, मुंबई। अगला क्वेश्चन अगेन ज्योग्राफी से है। देश का सबसे बड़ा प्राकृतिक बंदरगाह है। The largest natural harbour of the country is. तो मुंबई का बंदरगाह जो है सबसे बड़ा प्राकृतिक बंदरगाह है मुंबई। ऑप्शन डी करेक्ट होगा, मुंबई। क्वेश्चन नंबर 130, क्षेत्रफल की दृष्टि से देश का सबसे बड़ा राज्य है। The largest state of India in terms of area is. In terms of area, क्षेत्रफल की दृष्टि से, क्षेत्रफल की दृष्टि से राजस्थान सबसे बड़ा है। ऑप्शन ए करेक्ट होगा। और अगर बात करें पॉपुलेशन वाइज, पॉपुलेशन जनसंख्या की दृष्टि से उत्तर प्रदेश सबसे बड़ा है। पॉपुलेशन से पूछें अगर तो यूपी, और अगर एरिया वाइज क्षेत्रफल की दृष्टि से पूछें तो राजस्थान। अरब सागर की राजधानी किसे कहा जाता है? Which city is known as the queen of Arabian sea? Kochi को कहा जाता है queen of Arabian sea. Option B correct होगा। अरब सागर की रानी कोची शहर को कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 132, संविधान सभा की प्रथम बैठक कब हुई थी? When was the first meeting of the constitute assembly held? संविधान सभा की पहली बैठक हुई थी 9 दिसंबर 1946 को। ऑप्शन ए करेक्ट होगा। दूसरी बैठक हुई थी 11 दिसंबर 1946 को। पहली बैठक की अध्यक्षता की थी सच्चिदानंद सिन्हा ने। सच्चिदानंद सिन्हा, सच्चिदानंद सिन्हा ये अस्थायी अध्यक्ष थे। ओके, इसके बाद 11 दिसंबर को चुने गए स्थायी अध्यक्ष, उनका नाम था राजेंद्र प्रसाद। राजेंद्र प्रसाद को स्थायी अध्यक्ष चुना गया, राजेंद्र प्रसाद। नौ नौ दिसंबर को जो पहली बैठक हुई थी उसकी अध्यक्षता सच्चिदानंद सिन्हा ने की थी। अगला क्वेश्चन है, वर्तमान में माइक्रोसॉफ्ट कंपनी के सीईओ कौन है? Who is the CEO of Microsoft at present? तो माइक्रोसॉफ्ट कंपनी के सीईओ हैं, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर सीईओ हैं सत्य नडेला। ऑप्शन बी करेक्ट होगा, सत्य नडेला। अगला क्वेश्चन है, वित्त आयोग के गठन का प्रावधान भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में है? In which article of Indian constitution is provision for the constitution of the finance commission? वित्त आयोग के गठन का प्रावधान भारतीय संविधान के अनुच्छेद अनुच्छेद 280 में है। ऑप्शन ए करेक्ट होगा। आर्टिकल 280, आर्टिकल 280 रिलेटेड है वित्त आयोग के यानी फाइनेंस कमीशन के। अगला क्वेश्चन है, किस उच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या सर्वाधिक है? Which high court has the maximum number of जजेस? तो सबसे ज़्यादा न्यायाधीशों की संख्या जो है वो है इलाहाबाद हाई कोर्ट की। ऑप्शन बी करेक्ट होगा। इलाहाबाद हाई कोर्ट में सबसे ज़्यादा जजेस हैं, 160 जजेस हैं यहाँ पे, जिसमें 120 परमानेंट हैं और एडिशनल 40 एडिशनल हैं, टोटल 160 जजेस की संख्या है यहाँ।
अगला क्वेश्चन है, लाल ग्रह किसे कहा जाता है? Which planet is called red planet? लाल ग्रह कहा जाता है मंगल ग्रह को, यानी मार्स को कहा जाता है लाल ग्रह। मंगल ग्रह को लाल ग्रह इसलिए कहा जाता है, रेड प्लेनेट इसलिए कहा जाता है क्योंकि इस प्लेनेट पर एक परत है या आयरन ऑक्साइड की डस्ट है इस प्लेनेट पे, जिसके कारण ये लाल दिखाई देता है आयरन ऑक्साइड की वजह से। ओके, आयरन ऑक्साइड की वजह से इसे लाल ग्रह कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इकतालीस, निम्न में से सर्वाधिक लवणता पाई जाती है। Among the following the highest salinity in found in. सर्वाधिक लवणता सबसे खारा जो लेक है वो कौन सी है? यह है वान लेक, टर्की की वान लेक सबसे ज़्यादा खारे पानी की लेक है। ऑप्शन ए करेक्ट होगा वान लेक। इसके अलावा आप समझ लें कि जो मृत सागर है वो जॉर्डन में है, चिल्का लेक भारत में है, भारत के उड़ीसा में है चिल्का लेक, ओके उड़ीसा में, वान लेक टर्की में। कई बार क्वेश्चन ऐसे भी पूछ लिया जाता है कि वान लेक किस देश में है, तो वान लेक टर्की में है और सबसे अधिक लवणता भी इन इनमें से नवान लेक में ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन कई बार एग्जामिनेशन में पूछा गया है, संयुक्त अरब एमिरेट्स की मुद्रा क्या है? What is the currency of UAE? UAE की करेंसी है दिरहम, ऑप्शन डी करेक्ट होगा दिरहम। रियाल करेंसी है, रियाल करेंसी ईरान में यूज होती है, ईरान में, ओमान में, यमन में और कतर में, यहाँ पे रियाल यूज होता है। दिनार, दिनार भी बहुत सारी कंट्रीज में यूज होता है, जैसे इराक में, Jordan, Kuwait, okay Kuwait main है इनमें से, Q U W A I T, Kuwait में यूज होता है दिनार, कुवैती दिनार। अब कंट्री का नाम दिनार के आगे लग जाता है, जैसे इराक में इराकी दिनार यूज होती है, अल्जीरिया में अल्जीरियन दिनार, सर्बिया में सर्बियन दिनार, लीबिया में लीबियन दिनार। ओके, तो दिनार काफ़ी कंट्रीज में ये करेंसी यूज होती है, लेकिन उन्होंने अपनी कंट्रीज के हिसाब से इसके नाम रखे हैं। आपको बताना है कि टका किस देश की राजधानी है, ओके किस देश की करेंसी है, आपको कमेंट सेक्शन में बताना है टका। अगला क्वेश्चन है, कालेश्वर मेला किस जिले में मनाया जाता है? Kaleshwar fair fair is celebrated in which district? Kaleshwar fair Kangra में मनाया जाता है, ऑप्शन सी करेक्ट होगा कांगड़ा। गसोता फेयर कुल्लू में, हमीरपुर का गसोता फेयर फेमस है। शिमला का प्रसिद्ध मेला एक तो सिप्पी मेला है, सिप्पी फेयर, सिप्पी मेला मशोबरा में मनाया जाता है। और शिमला मशोबरा में एक और भैंसों का मेला, भैंसों का मेला भी प्रसिद्ध है। पत्थर का खेल हलोग का है, प्रसिद्ध है, ओके हलोग का पत्थर का खेल। और एक शांत मेला है, शांत मेला शिमला का, और एक रामपुर का फाग मेला, फाग मेला रामपुर का राज्य स्तरीय मेला है। ये जो पत्थर का खेल हलोग में मनाया जाता है शिमला में, ये दिवाली के अगले दिन मनाया जाता है, अक्टूबर या नवंबर मंथ। कालेश्वर मेला कांगड़ा में मनाया जाता है। इसके अलावा कांगड़ा में ज्वालामुखी, ज्वालामुखी मेला लगता है, डल मेला लगता है, डल मेला।
अगला क्वेश्चन है, कांगड़ा में विनाशकारी भूकंप कब आया था? When did the devastating earthquake occur in Kangra? Kangra में विनाशकारी भूकंप आया था 1905 को, लेकिन यहाँ पे डेट भी पूछी है तो डेट है 4 अप्रैल 1905 को विनाशकारी भूकंप आया था कांगड़ा में। ऑप्शन ए करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है, धामी गोलीकांड किस वर्ष हुआ? धामी गोलीकांड उन्नीस सौ उनतालीस में हुआ था। ये क्वेश्चन प्रीवियस जो 17 तारीख को टेट हुआ उसमें भी ये क्वेश्चन पूछा गया था, 17 नवंबर को धामी गोलीकांड उन्नीस सौ उनतालीस को हुआ था। हिमाचल प्रदेश में बहने वाली सबसे छोटी नदी कौन सी है? हिमाचल प्रदेश में जो सबसे छोटी नदी है मेन मेन रिवर्स में से सतलुज, व्यास, रावी, यमुना में से वो है यमुना रिवर। यमुना रिवर केवल सिरमौर जिले में ही बहती है, सिरमौर में बहती है। ओके, सबसे छोटी रिवर है हिमाचल की, ऑप्शन डी करेक्ट होगा। और सबसे लंबी रिवर है, सबसे बड़ी रिवर है सतलुज, ऑप्शन ए करेक्ट होगा। सबसे बड़ी सतलुज और सबसे छोटी है यमुना। अगला क्वेश्चन है, Which district of Himachal Pradesh has the lowest literacy rate as per census 2011? 2011 की जनगणना के अनुसार हिमाचल प्रदेश की किस जिले की महिला साक्षरता सबसे कम है? चंबा की। ओवरऑल भी चंबा की हिमाचल प्रदेश के सभी जिलों में सबसे कम है साक्षरता दर, और महिला साक्षरता भी चंबा की ही सबसे कम है, तो ऑप्शन बी करेक्ट होगा, चंबा। सबसे ज्यादा है साक्षरता दर, ऑल ओवर साक्षरता दर की बात करें तो हमीरपुर की साक्षरता दर सबसे ऊपर है सभी जिलों में, ऑप्शन बी सबसे ज्यादा। और सबसे कम चंबा की है, और महिला साक्षरता दर भी चंबा की ही सबसे कम है, इकसठ पॉइंट सेवन परसेंट है चंबा की, और हमीरपुर की है एट्टी टू परसेंट। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एक सौ अड़तालीस, हाल ही में हिमाचल प्रदेश कैबिनेट ने स्पीति की सभी पात्र महिलाओं को इंदिरा गांधी सम्मान निधि के रूप में पंद्रह सौ रुपये धनराशि सभी को बताया। ऑप्शन बी करेक्ट को पंद्रह सौ रुपये धनराशि देने की बात की गई थी, कुछ लोगों को मिले, फिर से बंद हो गई। अब अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एक सौ उनचास, किन्नौर जिले में कुल कितने विधानसभा क्षेत्र हैं? How many assembly constituencies are there in Kinnaur district? Kinnaur में केवल एक विधानसभा क्षेत्र है, ऑप्शन बी करेक्ट होगा वन। क्वेश्चन नंबर एक सौ पचास, संजय विद्युत परियोजना किस जिले में है? Sanjay power project is in which district? Sanjay power project district Kinnaur में है, ऑप्शन बी करेक्ट होगा, डिस्ट्रिक्ट किन्नौर। अगला क्वेश्चन है, दीन ए इलाही की स्थापना कब हुई थी? दीन ए इलाही की स्थापना पंद्रह सौ बयासी ईस्वी में हुई थी। किसने की थी दीन ए इलाही की स्थापना? अकबर ने। सोमनाथ लाहिड़ी किस पार्टी के सदस्य थे? सोमनाथ लाहिड़ी कम्युनिस्ट पार्टी के सदस्य थे, ऑप्शन सी करेक्ट होगा, कम्युनिस्ट पार्टी। अगला क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन नंबर एक सौ उनचास, एक सौ उनतीस, राष्ट्रीय ध्वज को कब अपनाया गया था? राष्ट्रीय ध्वज को अपनाया गया बाईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को, ऑप्शन सी करेक्ट होगा, बाईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को। डेट याद रखें उन्नीस सौ सैंतालीस बाईस जुलाई राष्ट्रीय ध्वज को अपनाया गया था।
अगला क्वेश्चन है, नौ ग्यारह की घटना के समय अमेरिका का राष्ट्रपति कौन था? जॉर्ज बुश नौ ग्यारह की घटना के समय अमेरिका का राष्ट्रपति था, ऑप्शन बी करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदू महासभा के संस्थापक कौन थे? हिंदू महासभा के संस्थापक थे Madan Mohan Malviya, option C correct होगा, मदन मोहन मालवीय। हिंदू महासभा की स्थापना हुई थी 1915 को। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम किस पुस्तक से लिया गया है? राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम पुस्तक किस पुस्तक से लिया गया है? ये लिया गया है आनंद मठ से। आनंद मठ एक बंगाली नोवेल है। बंकिम चंद्र चटर्जी ने, बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय ने अठारह सौ बयासी में इसकी रचना की थी आनंद मठ की, बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय ने। अगला क्वेश्चन है, लालचंद प्रार्थी किस जिले के निवासी थे? लालचंद प्रार्थी डिस्ट्रिक्ट कुल्लू के निवासी थे, ऑप्शन ए करेक्ट होगा। लालचंद प्रार्थी ने बुक से लिखी है कुल्लू देश की कहानी, कुल्लू देश की कहानी। हिमाचल प्रदेश का नलवाड़ी मेला कहाँ लगता है? बिलासपुर में लगता है। डब्ल्यू गोल्डस्टीन ने इसकी शुरुआत की थी नलवाड़ी मेले की। ये सुपरिटेंडेंट हुआ करते थे शिमला के। शिमला ब्रिटिश भारत की राजधानी कब घोषित की गई? अठारह सौ चौंसठ को राजधानी घोषित की गई शिमला ब्रिटिश भारत में। सत्यमेव जयते कहाँ से लिया गया है? सत्यमेव जयते जो वर्ड है सत्यमेव जयते, ये मुंडकोपनिषद से लिया गया है। विश्व स्वास्थ्य दिवस वर्ल्ड हेल्थ डे कब मनाया जाता है? विश्व स्वास्थ्य दिवस सात अप्रैल को मनाया जाता है। इसमें बताना है कि कौन सा मेल सही नहीं है। रविशंकर सितार वादक थे, बिल्कुल सही है। एम एफ हुसैन ये तबला वादक नहीं थे, गलत है। आर के नारायण उपन्यासकार हैं, बिल्कुल सही है। कैफी आजमी ये एक पोइट थे, कवि थे, बिल्कुल सही है। तो यहाँ पे बी सही नहीं दिए गए, ऑप्शन बी ही सही उत्तर होगा। अगला क्वेश्चन है, सिंधु घाटी सभ्यता में सबसे बड़ा अन्न भंडार निम्न में से किस स्थान पर मिला है? सबसे बड़ा अन्न भंडार मोहनजोदड़ो में मिला है, ऑप्शन बी करेक्ट होगा, मोहनजोदड़ो। मोहनजोदड़ो के बारे में हमने स्टार्टिंग में डिस्कस कर लिया था मोहनजोदड़ो के बारे में। अगला क्वेश्चन है, जी ट्वेंटी समूह की स्थापना कब की गई थी? G twenty group was established in, G twenty की स्थापना हुई थी छब्बीस सितंबर को। ओके, उन्नीस सौ निन्यानवे तो सही है, लेकिन यहाँ पे डेट्स गलत दी गई हैं, वो होगा करेक्ट डेट है छब्बीस सितंबर उन्नीस सौ निन्यानवे को जी ट्वेंटी ग्रुप की स्थापना हुई थी। कहाँ हुई थी? बर्लिन में, बर्लिन, बर्लिन जर्मनी में, जर्मनी के बर्लिन में जी ट्वेंटी समूह की स्थापना हुई थी छब्बीस सितंबर उन्नीस सौ निन्यानवे को। अगला क्वेश्चन है, अंतिम मौर्य शासक जिसको उसके सेनापति ने मार दिया था वह था। जब यहाँ पे अंतिम लग गया तो अंतिम मौर्य शासक बृहदत्त माने जाते हैं, ऑप्शन डी करेक्ट होगा, जिनको अपने ही सेनापति ने मार दिया था ये थे बृहदत्त, ये मौर्य शासक थे, अंतिम मौर्य शासक। अगला क्वेश्चन है, ज्वालामुखी की संधि राजा संसार चंद एवं महाराजा महाराजा रणजीत सिंह के बीच किस वर्ष हुई? तो ज्वालामुखी की संधि संसार चंद और महाराणा रणजीत सिंह के बीच हुई थी अठारह सौ नौ ईस्वी में, ऑप्शन डी करेक्ट होगा, महाराणा रणजीत सिंह के बीच अठारह सौ नौ ईस्वी।
कांगड़ा दुर्ग का अंतिम मुगल किलेदार कौन था? Who was the last Mughal character of Kangra fort? ये थे नवाब सैफ अली खान, अंतिम मुगल किलेदार थे ये कांगड़ा दुर्ग के, ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन है, मदर टेरेसा को किस वर्ष शांति का नोबेल पुरस्कार मिला? 1979 को मदर टेरेसा को नो, शांति नोबेल पीस प्राइज मिला था, ऑप्शन बी करेक्ट होगा, शांति का नोबेल पुरस्कार। संसद के तीन दशक नामक पुस्तक के लेखक, संसद के तीन दशक, थ्री डिकेड्स ऑफ पार्लियामेंट, ये पुस्तक लिखी है श्री अटल बिहारी वाजपेयी ने, ऑप्शन डी करेक्ट होगा, अटल बिहारी वाजपेयी। अगला क्वेश्चन है, प्रथम फुटबॉल कप विश्व कप जीतने वाला पहला देश कौन सा था? प्रथम विश्व कप फुटबॉल जीतने वाला first country won the, which country won the first world cup football? ये उरुग्वे ने जीता था अर्जेंटीना को हरा के। ओके, ऑप्शन ए करेक्ट होगा, उरुग्वे। पहला विश्व कप फुटबॉल जीता था उरुग्वे ने। अगला क्वेश्चन है, विश्व के सर्वाधिक राष्ट्रों की सीमा को स्पर्श करने वाला देश कौन सा है? Which country touches the border of most nations in the world? तो ये देश हैं चाइना और Russia, option B. Option C Russia और चीन और रूस। Okay, so that's it. Next video में हम और जीके के क्वेश्चन, हिमाचल जीके और नेशनल इंटरनेशनल जीके के क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। Geography, political science, polity, geography और हिस्ट्री, हिमाचल जीके, यहाँ से क्वेश्चन काफ़ी बन सकते हैं, तो उनको हम नेक्स्ट वीडियो में भी डिस्कस करेंगे, तो नेक्स्ट पार्ट मिस नहीं कीजिएगा। साइकोलॉजी की रिवाइजन के वीडियो हमने पहले चैनल पे डाल दी हुई है, तो उनको आप देख सकते हो। पीडीएफ्स आपको मिलेगी Instagram, Telegram पे, Instagram और Whatsapp और Telegram का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट में आपको मिल जाएगा। चैनल अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें। Thank you.